हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं चार से पाँच ऐसे पेनी शेयर जिसकी प्रमोटर्स होल्डिंग बहुत अच्छी हो और साथ ही साथ जो कर्ज है वो कंपनी पे ना हो। तो ऐसे कुछ शेयर हम आपको इसमें बताएंगे इस वीडियो में, क्योंकि देखिए हमारे जो बड़े शेयर होते हैं, ब्लू चिप कंपनियां होती हैं, उनमें पैसा तो बनता है लेकिन बहुत ज़्यादा पैसा नहीं बन पाता है। अगर हमें बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए तो पेनी शेयर में थोड़ा बहुत हमें इन्वेस्ट ज़रूर करना होता है और सिर्फ पेनी शेयर में इतना ही स्टॉक करना होता है, इतना ही पैसा लगाना होता है जो हम लगा के भूल सकें। बाई चांस वो डूब जाए तो भी हमें कोई ऐसा दुख ना हो कि हाँ भाई हमारा पैसा डूब गया, क्योंकि ये रिस्की तो होती ही हैं। जैसे आपने देखा होगा टाइटन जो झुनझुनवाला जी ने लिया था, कभी दो हज़ार सॉरी दो रुपये पे लिया था और दो हज़ार के आसपास उन्होंने बेचा था, तो वो भी उस समय पेनी शेयर था, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग नहीं था, लेकिन उस समय भी उसमें डेप्ट नहीं था तो उन्होंने उसमें इन्वेस्ट किया था। तो ऐसी ही कुछ कंपनियां हम आज बताएंगे जो बहुत शानदार रिटर्न इन फ्यूचर आपको दे सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ कोई स्टॉक आप हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, कोशिश करेंगे उनके ऊपर पूरी वीडियो बनाने की। चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली कंपनी है, सिर्फ चौदह करोड़ का इसका मार्केट कैप है और प्राइस देखिए बहुत सस्ता, एक रुपये तैंतालीस पैसे का है। हाई गया था छः रुपये सत्तानवे पैसे और अट्ठावन पैसे इसका लो है। डिविडेंड कंपनी नहीं देती है, लेकिन बुक वैल्यू एक रुपये बाईस पैसे है तो बुक वैल्यू के आसपास मिल रहा है। पी सस्ता है अड़तीस का, एक होल्डिंग इस समय ली जा सकती है इसमें। आर ओ सी देखिए one point eight one percent और R O E two point zero three percent, मतलब कंपनी जो है प्रॉफिट में है, तो एक प्रॉफिट कंपनी दिखा रही है, इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है। छोटी कंपनी है, इन फ्यूचर बहुत अच्छे रिटर्न दे सकती है। देखिए सेल्स में भी हमें अच्छी बढ़त कंपनी की देखने को मिल रही है। आप देखेंगे जो कभी माइनस में सेल्स हुआ करते थे, चौंसठ लाख की दो हज़ार पंद्रह में थी, अब हो गई है इकसठ की, तो बहुत शानदार इसका एक सेल्स ग्रोथ देखने को मिली है। ये चौंसठ लाख नहीं, चौंसठ हज़ार है, अब ये इकसठ लाख हो चुकी है। बहुत शानदार एक ग्रोथ हमें देखने को मिली। साथ ही साथ अगर नेट प्रॉफिट में हम देखें तो नेट प्रॉफिट में भी जहां देखिए लॉस हुआ करते थे वहां अब प्रॉफिट हैं, अच्छे खासे प्रॉफिट बढ़ी है कंपनी। यहाँ देखेंगे आप तो देखिए कंपाउंड सेल्स ग्रोथ इस साल तो माइनस में रही क्योंकि इस साल यूक्रेन और रशिया का लड़ाई रही है, लेकिन पिछले तीन सालों में एक सौ इक्यावन परसेंट से अच्छी ग्रोथ कंपनी दिखा रही है। और इधर अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो बहुत शानदार है, पंद्रह परसेंट, तैंतालीस परसेंट, बयासी परसेंट और एक सौ उनहत्तर परसेंट का। और स्टॉक सी ए जी आर देखें तो दस साल के कंपैरिजन में देखेंगे तो माइनस में है, लेकिन पाँच साल से तैंतालीस परसेंट और तीन साल से देखिए एक सौ तीन परसेंट का सी ए जी आर दे रही कंपनी, जो कि बहुत ही शानदार होता है, बहुत बहुत ज़्यादा शानदार। और एक साल में पिछले एक सौ पचपन परसेंट का रिटर्न कंपनी ने दिया है।
देखिए अगर कंपनी के रिजर्व और उसकी बोरोइंग देखें तो रिजर्व भी है कंपनी के पास 2.19 करोड़ के, और अगर कर्जा देखें तो 1.62 करोड़ का कर्जा है, तो बहुत ज़्यादा बड़ा कर्जा नहीं है, रिजर्व ज़्यादा है तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है इस कर्जे की। कंपनी का नाम है देखिए विसागर फाइनेंस लिमिटेड और ये फाइनेंस के सेक्टर में कंपनी काम काज करते हुए आपको दिखाई देगी। अब देख लेते हैं अपनी नेक्स्ट कंपनी। हमारी इस कंपनी का देखिए मार्केट कैप है सिर्फ सैंतालीस करोड़ और करंट प्राइस है सिर्फ बयानवे पैसे का। एक रुपया चौरानवे पैसे इसका हाई गया था, लो था अट्ठाईस पैसे का। बुक वैल्यू से अभी नीचे ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू है एक रुपये की, एक रुपया दो पैसे की। इसका जो स्टॉक का पी है काफ़ी महंगा मिल रहा है, अभी इसमें वेट कर सकते हैं होल्डिंग अगर लेनी है तो। और आर ओ ई छोटा सा सिर्फ 0.34% का, तो प्रॉफिट में है। लेकिन कंपनी, कंपनी की अगर सेल्स देखें तो जो 18 लाख की हुआ करती थी वो 80 लाख पहुंच चुकी हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर देखें तो ये दिसंबर 2019 में थी। और देखिए नेट प्रॉफिट भी जहां नो प्रॉफिट नो लॉस में कंपनी काम करती थी वहां 17 लाख का प्रॉफिट इस बार निकाल के दिया है कंपनी ने। और देखिए अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो भी एक करोड़ बत्तीस लाख का कंपनी ने सेल्स की है और प्रॉफिट दिया है निकाल कर 18 लाख का, बहुत शानदार। और ये देखिए यहाँ पर पिछले सेल्स ग्रोथ पहले तो माइनस में थी, लेकिन 10 सालों में उनतालीस परसेंट पॉजिटिव है, 3 सालों में बारह परसेंट, इस साल छियासी परसेंट से है। और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो बहुत शानदार, इस बार 260% से प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ी है कंपनी की। सी ए जी आर भी पहले माइनस में था क्योंकि कंपनी भी माइनस में थी पिछले 5 साल में, 3 सालों में देखिए 8% से दिया है, लेकिन इस साल दिया है 42%। शानदार एक कंपनी अब भागने वाली है ऊपर की ओर को। कंपनी के पास रिजर्व हैं लगभग सवा करोड़ के और कर्जा है सिर्फ 32 लाख का, तो बहुत ज़्यादा कर्जा नहीं है, लगभग डेप्ट फ्री है कंपनी। इस स्टॉक का नाम है हमारा gold line international Finvest limited. ये भी एक फाइनेंस कंपनी है, इन फ्यूचर बहुत शानदार रिटर्न आपको दे सकती है। देखिए नेक्स्ट जो कंपनी है हमारी 106 करोड़ की ये कंपनी है। करंट प्राइस है इसका एक रुपये तिहत्तर पैसे, दो रुपये पचहत्तर पैसे का हाई और बत्तीस पैसे इसका लो है। बुक वैल्यू माइनस में है, दिक्कत वाली बात है, स्टॉक का पी इसमें दिया नहीं है। इसका यदि आप चार्ट देखें तो देखिए पहले ऊपर गया, फिर कंसोलिडेशन हुआ, फिर ऊपर गया, फिर कंसोलिडेशन में है और ये अब कुछ दिनों के बाद फिर से ऊपर को आपको ऐसे भागते हुए दिखाई देगा।
कंपनी के देखिए सेल्स हमेशा खैर प्रॉफिट में है थोड़े थोड़े, लेकिन बढ़ रही है कंपनी, धीरे धीरे ग्रोथ कर रही है, प्रॉफिट ग्रोथ भी है, सेल्स ग्रोथ भी है प्लस में, और सी ए जी आर तो अच्छा खासा बढ़ा है तीन सालों में एक सौ नौ परसेंट से, और इस साल तीन सौ इक्यासी परसेंट से सी ए जी आर कंपनी का बढ़ा है। इस कंपनी में वैसे तो सारी चीज़ें मुझे सही नहीं लगती कोई सी भी, सिर्फ एक चीज़ को छोड़कर, वो है प्रमोटर होल्डिंग। इसमें देखिए प्रमोटर के पास है इक्यावन परसेंट, एफ I I भी हैं इसमें जीरो पॉइंट जीरो दो परसेंट के साथ, डी I I भी हैं चार परसेंट के साथ, और पब्लिक के पास है चौवालीस परसेंट। लेकिन इसमें देखिए कभी डी I I के पास अट्ठाईस परसेंट का स्टेक हुआ करता था और पब्लिक के पास सिर्फ बीस परसेंट का, तो डी I I ने लगभग अपना सारा का सारा माल चौबीस परसेंट माल बेच दिया है। ये थोड़ी सी इसमें दिक-, दिक्कत मुझे लग-, लगती है। कंपनी का नाम देख लेंगे लास्ट में, क्वाड्रेंट टेलीवेंचर लिमिटेड, और कम्युनिकेशन में कंपनी काम करते हुए हमें दिखाई देती है। तो दोस्तों आज की कुछ penny stock थे ये, जिसमें आप अपने एनालिसिस के बाद ही इन्वेस्ट करें। देखिए दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय।